Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for current events. So Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी क्लास, सभी सब्जेक्ट के videos free of cost provide किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ वीडियोस देखने के बाद ना तो आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना है, ना ही कोई पैकेज परचेज करना है, because best quality content best teachers के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। आप Magnet Brains को फेसबुक पर, टेलीग्राम पर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, सो that कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप यहाँ पर मिस ना करें। सो, आज करंट इवेंट्स की सीरीज़ में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है, हो सकता है कि आपके आ, कई सारे लोग जो हैं वो इस पर्टिकुलर स्टेट में रह रहे हों, इस पर्टिकुलर जगह पर रह रहे हों जिसका नाम है chandigarh। तो chandigarh जो है वो यहाँ पर क्या है कि न्यूज़ में आ गया है, है ना। और इसमें हम यहाँ पर ये देखेंगे कि resolution on chandigarh, तो chandigarh के ऊपर जो है एक resolution यहाँ पर अभी लिया गया है। आप देख सकते हैं ये आप आम आदमी पार्टी के जो हैं ये नए चीफ मिनिस्टर आपको देखने को मिलेंगे, इनका नाम है श्री भगवंत मान और ये punjab के चीफ मिनिस्टर यहाँ पर बने हैं। तो अभी इन्होंने यहाँ पर क्या कर दिया है कि एक resolution जो है वो असेंबली में पास कराया है। ठीक है, असेंबली मतलब जो punjab का यहाँ पर विधानसभा है वहाँ पर एक resolution यहाँ पर इन्होंने पास कराया है, क्योंकि मेजॉरिटी है तो पास करवाने में कोई इशू नहीं है। और इसमें यहाँ पर इन्होंने ये resolution में चीज़ें मेंशन करी हैं कि chandigarh जो है उसको punjab में यहाँ पर जो है वो ट्रांसफ़र किया जाए। अभी जैसे अगर आप देखोगे तो chandigarh क्या है कि भाई punjab की भी राजधानी chandigarh है, हरियाणा की राजधानी भी chandigarh है। और chandigarh क्या है कि एक यूनियन टेरिटरी है। यूनियन टेरिटरी है, इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पर केंद्र सरकार का जो रूलिंग है वो आपको देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो अब यहाँ पर डिमांड ये हो रही है कि punjab ये कह रहा है कि भाई chandigarh जो है वो punjab को यहाँ पर वापस देना चाहिए। इस तरीके की डिमांड जो है वो इनके द्वारा यहाँ पर इस resolution में जो है वो यहाँ पर बताई गई है। तो टॉपिक ये है, है ना, और इस वजह से ये पर्टिकुलर करंट इवेंट जो है वो हम डिस्कस करेंगे, लेकिन इसमें सभी एंगल में आपको समझाऊंगा, बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन में आपको बताऊंगा, ताकि चीज़ें जो है वो अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ये देखते हैं कि न्यूज़ में क्यों है। तो न्यूज़ में इसीलिए जो मैंने आपको बता दिया, seeking the immediate transfer of Chandigarh to Punjab, मतलब यहाँ पर क्या बोला गया है कि resolution में ये बात करी गई है कि बिना किसी देरी के जो है वो chandigarh को क्या करना है कि punjab में जो है वो यहाँ पर ट्रांसफर करना है। The long standing dispute between Punjab और Haryana over Chandigarh flared up after the centre notified central service rules for employees in the union territory instead of the Punjab service rules. ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि आप ये कह सकते हैं कि अभी के टाइम पीरियड पर जो punjab है और जो हरियाणा है उनके बीच में बहुत लंबे टाइम से जो है वो chandigarh में जो है वो यहाँ पर डिस्प्यूट आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन अभी यहाँ पर क्या हुआ कि सेंटर ने जो है वो नोटिफाई किया है, मतलब कि जो केंद्र सरकार है उसने नोटिफाई किया किया है कि central service rules for employees in the union territory, है ना। मतलब कि इसमें आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर एम्प्लॉइज होंगे यूनियन टेरिटरी में chandigarh में, वहां पर क्या होगा कि सेंट्रल सर्विस रूल जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि जो punjab सर्विस रूल्स हैं वो यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होंगे, है ना। सेंट्रल गवर्नमेंट ने यूनियन जो टेरिटरी है वहाँ की एम्प्लॉइज के लिए बोला है कि सेंट्रल सर्विस रूल्स जो हैं वो एप्लीकेबल होंगे instead of the Punjab service rules. ठीक है, मतलब punjab की जो सर्विस के रूल्स हैं वो एप्लीकेबल नहीं होंगे।
अब यहाँ पर ये पर्टिकुलर इश्यू है और इसी वजह से यहाँ पर क्या हुआ है कि ये चीज़ जो है वो यहाँ पर आपको डिस्कस होती हुई दिखाई दे रही है। और इसी सीरीज में अगर आप देखोगे punjab जो चीफ मिनिस्टर है उन्होंने एक resolution यहाँ पर असेंबली में पेश कर दिया है। Punjab was reorganized through the Punjab Reorganization Act 1966, wherein the state of Punjab was reorganized in the state of Haryana, Union Territory of Chandigarh, also joint capital of Punjab and Haryana, and some parts of the Punjab were given to the Union Territory of Himachal Pradesh. ठीक है, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि punjab को जो है वो दोबारा रीऑर्गेनाइज किया गया था और वो यहाँ पर क्या था, वो यहाँ पर आपको punjab रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट देखने को मिलेगा, है ना। इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि पहले punjab अकेले था, बाद में हरियाणा जो है वो यहाँ पर बनाया गया। तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि punjab रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो है वो 1966 का है, जिसमें यहाँ पर क्या हुआ था कि punjab को यहाँ पर punjab, हरियाणा और उसके बाद यहाँ पर जो यूनियन टेरिटरी है chandigarh, ठीक है, इसमें हमने डिवाइड किया और कुछ पार्ट जो है वो यहाँ पर क्या हुआ था, हिमाचल प्रदेश को भी punjab का यहाँ पर गया था। एक क्वेश्चन जो मैं एग्जामिनेशन में बार बार देखता हूँ, जब भी आप कोई स्टैटिक जीके का क्वेश्चन देखते हो तो उसमें ये पूछा जाता है कि punjab और हरियाणा अलग कब हुए थे। तो punjab और हरियाणा याद रखिएगा 1966 का जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट था वो यहाँ पर है। अब दूसरी बात यहाँ पर यह है क्योंकि वो यूनियन टेरिटरी है इसलिए वहाँ पर ये सेंट्रल सर्विस जो रूल्स हैं वो एप्लीकेबल यहाँ पर होंगे। लेकिन यहाँ पर क्या है कि सरकार ये कह रही है punjab की कि यहाँ पर punjab सर्विस रूल्स यहाँ पर होना चाहिए। यहाँ पर जो सेंटर ने नोटिफाई किया है कि सेंट्रल सर्विस रूल्स होंगे ये गलत है और इसी वजह से इस टॉपिक को हम यहाँ पर जो है वो न्यूज़ में देख रहे हैं। और इसी के मतलब रिस्पॉन्स में आप देख सकते हैं कि इस तरीके का जो resolution है वो असेंबली में यहाँ पर पास किया गया है। 1966 का रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत punjab, हरियाणा, chandigarh और कुछ पार्ट punjab का जो है वो हिमाचल प्रदेश को दिया गया था। अब हम बात करेंगे when and how did Chandigarh become the capital of Punjab, ठीक है, मतलब कि किस तरीके से जो chandigarh है वो यहाँ पर punjab की कैपिटल बनी। तो अब अगर आप यहाँ पर ये देखेंगे तो ये क्या है कि ये punjab 1951 से लेकर 1966, ठीक है, तो ये punjab हो गया, दिल्ली हो गया, हिमाचल प्रदेश यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, अलग अलग तरीके के रीजन्स हैं। फिर उसके बाद अगर 1954 में देखोगे तो इस तरीके का मैप है, लेकिन 1966 में अगर आप देखो तो यहाँ पर देखो ये punjab, ये हिमाचल प्रदेश, ये हरियाणा, ये दिल्ली, है ना। मतलब आज के टाइम पीरियड पर अगर हम देखेंगे तो समहाउ इस तरीके का पूरा का पूरा जो लोकेशन है वो आपको देखने को मिलता है, ठीक है। मतलब काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो अलग अलग यहाँ पर सेग्रीगेट कर दी गई हैं। जब इंडिया का पार्टीशन यहाँ पर हुआ तो इंडियन गवर्नमेंट ने यहाँ पर क्या बोला, wanted a modern city to replace Lahore as Punjab capital and the idea of Chandigarh was conceived, है ना। मतलब जब यहाँ पर क्या हुआ कि पहले punjab, जब यहाँ पर पाकिस्तान और भारत एक ही थे, उस टाइम पीरियड पर जो punjab की राजधानी थी वो यहाँ पर क्या थी, लाहौर थी। लेकिन जब पाकिस्तान यहाँ पर बन गया तो लाहौर पाकिस्तान में चला गया। तो अब यहाँ पर क्या है कि एक मॉडर्न सिटी की जरूरत पड़ेगी जो क्या करेगा, लाहौर को यहाँ पर क्या करेगा, वो यहाँ पर रिप्लेस करेगा। तो तब से यहाँ पर क्या है कि chandigarh जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिला कि भाई chandigarh को हम यहाँ पर क्या करेंगे, punjab की राजधानी बनाएंगे।
1966 में स्टेट जो है वो punjab और हरियाणा में डिवाइड हो गया, some parts coming under the Himachal Pradesh. मतलब आप ये कह सकते हैं कि punjab और हरियाणा में जो है वो डिवीजन हुआ और कुछ पार्ट जो है वो हिमाचल प्रदेश में भी आपको देखने को मिला। Until Haryana was born Chandigarh remained the capital of Punjab. ठीक है, जब तक हरियाणा का जन्म नहीं हुआ था तब तक आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो chandigarh थी वो यहाँ पर punjab की ही राजधानी आपको देखने को मिलता था। During the reorganisation of Punjab, जब punjab को रीऑर्गेनाइज किया जा रहा था, the centre government announce that Haryana would get this its own capital, है ना। मतलब ये जब रीऑर्गेनाइजेशन हो रहा था तब यहाँ पर ये बताया गया, गया था कि भाई हरियाणा को जो है वो अपनी खुद की कैपिटल यहाँ पर मिल जाएगी, है ना। लेकिन अभी के टाइम पीरियड पर punjab की जो राजधानी है वो chandigarh है। 1970 में क्या हुआ, ठीक है, आप ये देख सकते हैं जैसे ये भगवंत मान साहब हैं, ठीक है, punjab की चीफ मिनिस्टर हैं, उसी तरीके से हरियाणा के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है, ठीक है, ये है फोटो में, इनका नाम है श्री मनोहर लाल खट्टर, ठीक है। तो क्या हुआ था कि 1970 में the centre announce that the capital project area of Chandigarh should as a whole go to Punjab, है ना। मतलब सिंपल सी बात यहाँ पर ये हुआ कि 1970 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है वो यहाँ पर अनाउंस कर दिया कि जो कैपिटल प्रोजेक्ट एरिया है chandigarh का वो यहाँ पर किसको जाना चाहिए, punjab को जाना चाहिए, है ना। मतलब पूरा का पूरा जो chandigarh है वो punjab को यहाँ पर मिलना चाहिए। Haryana was told to use the office and residential accommodation in Chandigarh for 5 years until it built its own capital. जैसे यहाँ पर क्या हुआ था कि जब आंध्र प्रदेश से हमने तेलंगाना अलग किया था तो कुछ टाइम तक जो है वो दोनों की कैपिटल लगभग सेम ही थी, है ना। फिर ये लोग जो है आंध्र प्रदेश वाले अमरावती बनाने लग गए, फिर तेलंगाना को जो है हैदराबाद यहाँ पर मिल गया। तो यहाँ पर 1970 में यही बोला गया कि punjab की जो कैपिटल होगी वो chandigarh होगी, लेकिन वहाँ पर जो ऑफिसेस वगैरह हैं, जो रेसिडेंशियल अकोमोडेशन वगैरह है, वो हरियाणा यहाँ पर यूज़ कर सकता है। कब तक? 5 साल तक, है ना, जब तक वो अपनी खुद की कैपिटल यहाँ पर नहीं बना लेता। लेकिन आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि however Chandigarh remained a union territory as Haryana did not build a capital of its own, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि ये एक यूनियन टेरिटरी यहाँ पर रह गया chandigarh, क्योंकि हरियाणा ने जो है वो अपनी कोई भी कैपिटल जो है वो यहाँ पर नहीं बनाई। हरियाणा को कैपिटल बनाने के लिए बोला गया था लेकिन बनाया नहीं, तो इसलिए chandigarh क्या है कि ये यूनियन टेरिटरी यहाँ पर रह गया। लेकिन आपको ये बात ध्यान रखना है कि chandigarh को जो है वो punjab को देने की बात यहाँ पर निकलकर सामने आई थी। According to the capital of Punjab development and regulation act 1952, है ना, प्रॉपर्टीज, ठीक है, in Chandigarh were to be divided in 60 ratio 40 ratio in favour of Punjab. मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर chandigarh में प्रॉपर्टी वगैरह थी उसका जो डिवीजन यहाँ पर होगा वो किस रेशियो में होगा, वो 60 रेशियो 40 में देखने को मिलेगा। मतलब 60% जो प्रॉपर्टीज होंगी वो punjab को मिलेंगी और 40% जो है वो यहाँ पर किसको मिलेंगी, हरियाणा को मिलेगी। ये जो capital of Punjab development and regulation act था 1952 का, इस बारे में यहाँ पर बताया गया था। तो मतलब आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट मैंने आपको बताया कि when and how did Chandigarh become the capital of Punjab, तो उसके पीछे ये कहानी आपको देखने को मिल रही है।
अब उसके बाद यहाँ पर व्हाट क्लेम्स ऑन chandigarh, ठीक है, वर मेड सब्सिक्वेंटली। अच्छा, ये आप देख सकते हैं, ये हैं गवर्नर साहब, ठीक है, श्री बनवारी लाल पुरोहित, है ना, ये punjab और हरियाणा के जो है वो गवर्नर हैं, और साथ ही साथ जो यूनियन टेरिटरी है chandigarh उसके एडमिनिस्ट्रेटर भी आपको ये देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। तो what claims on chandigarh were made subsequently. फिर क्या हुआ कि अगस्त 1982 में द अकाली दल, ठीक है, जैसे शिरोमणि अकाली दल के बारे में आपने सुना होगा, ये पॉलिटिकल पार्टी है, having express dissatisfaction over the Punjab reorganisation act launch the protest within the object of realising the goals of, ठीक है, आनंदपुर साहिब resolution ऑफ 1973। तो इन्होंने क्या कर दिया कि ये जो 1982 में अकाली दल ने बोला कि यार ये जो चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं, है ना, जिस तरीके से punjab रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट यहाँ पर किया गया, यहाँ पर क्या है कि ये बिल्कुल गलत है, और प्रोटेस्ट यहाँ पर कर दिया और यहाँ पर बोल दिया कि launch the protest with the object of realising the goals of the Anandpur Sahib, जो resolution यहाँ पर था 1973 का, इसमें यहाँ पर कुछ बातें करी गई थी, उनको यहाँ पर ये निकल कर सामने आ गया। अब जैसे क्या हुआ था कि अब आनंदपुर साहिब जो resolution यहाँ पर हुआ था 1973 में, इसको अडॉप्ट किया गया था अकाली दल, उसमें यहाँ पर बोला गया था demanded that the centre's jurisdiction should be restricted only to defence, foreign affairs, communication and currency and the entire residuary power should be vested in the states. मतलब यहाँ पर क्या है कि जो ये आप ये कह सकते हैं कि यूनियन टेरिटरी बनाया गया था chandigarh को, वो जाना punjab को चाहिए था, लेकिन उसको क्या कर लिया कि सेंटर ने गवर्नमेंट यहाँ पर जो है उसका कंट्रोल यहाँ पर आ गया। क्यों? क्योंकि वो यूनियन टेरिटरी की तरह काम कर रही है, है ना। क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ कि हरियाणा ने जो है वो अपनी कैपिटल बनाई नहीं, और इस वजह से हरियाणा की कैपिटल भी जो है chandigarh यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो शिरोमणि अकाली दल ने जो resolution यहाँ पर अडॉप्ट किया था 1973 में, आनंदपुर साहिब resolution, उसमें ये बात यहाँ पर ये थी कि भाई chandigarh में केवल कुछ चीज़ों को छोड़कर, जैसे डिफेंस हो गया, फॉरेन अफेयर हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, करेंसी वगैरह हो गया, ये सब चीज़ें जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होनी चाहिए, है ना। लेकिन इसके अलावा जो सारी की सारी चीज़ें होती हैं, जो पावर्स होती हैं, वो किसके पास होनी चाहिए, वो स्टेट के पास यहाँ पर देनी चाहिए, ठीक है। ये बात यहाँ पर आनंदपुर जो यहाँ पर साहिब resolution था 1973 का, उसमें ये बात क्लियरली आपको बताई गई है। Among other demand it ask for the Chandigarh to be given to Punjab, है ना। आनंदपुर जो यहाँ पर resolution था 1973 का, उसमें यह भी डिमांड करी गई थी कि जो chandigarh होगा वो किसको जाएगा, वो punjab को यहाँ पर दिया जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन वगैरह हुआ उससे तो कुछ हुआ नहीं, punjab को chandigarh मिला नहीं। लेकिन आनंदपुर जो resolution था उसमें ये सब बात करी गई थी कि भाई punjab को जो है वो chandigarh यहाँ पर दिया जाना चाहिए। 1985 में राजीव लोंगोवाल अकॉर्ड जो था उसको साइन किया गया था। उस टाइम पीरियड पर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे राजीव गांधी थे, और अकाली दल के जो लीडर थे उनका नाम था हरचंद सिंह लोंगोवाला, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक यहाँ पर हम लोग अकॉर्ड की बात कर रहे हैं, ठीक है, जैसे अलग-अलग तरीके से एग्रीमेंट होता है तो अकॉर्ड साइन किया जाता है। तो 1985 में राजीव लोंगोवाल अकॉर्ड जो है वो यहाँ पर साइन किया गया, किसके बीच में, राजीव गांधी और हरचंद सिंह लोंगोवाल।
Among other things, the centre agreed to give Chandigarh to Punjab and 26 January 1986 was fixed as the date for the actual transfer. ठीक है, अब यहाँ पर क्या हुआ था कि 1985 का जो अकॉर्ड साइन किया गया उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने बिल्कुल एग्री यहाँ पर किया कि हम क्या करेंगे कि जो chandigarh है उसको punjab को ट्रांसफर करेंगे, और 26 जनवरी 1986 जो है वो डेट यहाँ पर फिक्स करी गई कि इस दिन जो है वो chandigarh punjab को यहाँ पर दे दिया जाएगा। However, less than a month after the signing of the accord, Longowal was assassinated by the militants. ठीक है, लेकिन उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि जो ये हरचंद सिंह लोंगोवाल थे जिन्होंने यहाँ पर इस तरीके का अकॉर्ड प्राइम मिनिस्टर जी के साथ यहाँ पर साइन किया था, उनको यहाँ पर असैसिनेट कर दिया जाता है मिलिटेंट्स के द्वारा। ठीक है, मतलब जो मिलिटेंट्स हैं उन्होंने यहाँ पर क्या कर दिया, लोंगोवाल जी को यहाँ पर मार दिया था। अब यहाँ पर हम अगली बात करते हैं, what are union territories and how are they carved out out of state. मतलब कि यूनियन टेरिटरीज एक्चुअली होती क्या है। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि हमको ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, ये लोंगोवाल साहब और ये, अ, जो राजीव गांधी जी प्राइम मिनिस्टर हमारे, वो आप देख सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो यूनियन टेरिटरीज है वो होती क्या है और इनको स्टेट से कैसे बाहर निकाला जाता है, है ना। मतलब बोला जा रहा है कि how are they carved out of states. So आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो यूनियन टेरिटरीज होती हैं, है ना, जैसे आज के टाइम पीरियड पर हमारे देश में कितनी यूनियन टेरिटरीज हैं, 8। ठीक है, दमन एंड दीव और दादर एंड नगर हवेली, ये दोनों एक ही यूनियन टेरिटरी बन गई हैं। ठीक है, उसके बाद आप अगर देखेंगे तो लद्दाख हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, पुडुचेरी हो गया, लक्षद्वीप हो गया, अंडमान एंड निकोबार हो गए। ठीक है, इसके बाद और यहाँ पर कौन सी बची भाई, दिल्ली हो गया, chandigarh. तो टोटल 8 यूनियन टेरिटरीज आपको देखने को मिलती हैं। तो यूनियन टेरिटरीज में जो भी यहाँ पर गवर्नेंस होती है वो किसकी होती है, वो यूनियन की होती है, है ना। मतलब जो यूनियन गवर्नमेंट है वो यहाँ पर यूनियन टेरिटरीज को गवर्न करते हैं। पार्ट 8 जो आपको देखने को मिलेगा कॉन्स्टिट्यूशन का, is concern with the administration of the union territories. अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो आपका अगर पॉलिटी वहां पर आएगा तो आपसे पूछ लेंगे कि भाई जो यूनियन टेरिटरीज होता है उसका जो यहाँ पर क्या होता है कि एडमिनिस्ट्रेशन, वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किस पार्ट में मेंशन किया गया है, तो पार्ट 8 में यहाँ पर मेंशन किया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। The president of India appoint an administrator, ठीक है, और lieutenant governor for each union territory. जैसे हमारे स्टेट होते हैं वहां पर गवर्नर होते हैं ना, उसी तरीके से क्या होता है कि प्रेसिडेंट के पास यहाँ पर ये पावर होती है कि जो भी यूनियन टेरिटरी होती है, है ना, वहां पर क्या होते हैं कि वो एडमिनिस्ट्रेटर बोल लीजिए या लेफ्टिनेंट गवर्नर बोल लीजिए, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम। जैसे दिल्ली में लेफ्टिनेंट गवर्नर और यहाँ पर जो chandigarh है वहां पर आपको एडमिनिस्ट्रेटर देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो उनको अपॉइंट किया जाता है। In practice this means that union territories follow the central government's will, है ना, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट रिकमेंड करती है, उसके बेसिस पे प्रेसिडेंट जो है वो यहाँ पर क्या करते हैं कि अपॉइंटमेंट करते हैं। तो हम सीधे-सीधे यहाँ पर ये समझ सकते हैं कि जो भी यूनियन टेरिटरीज का अपॉइंटमेंट यहाँ पर हो रहा है एडमिनिस्ट्रेटर का, वो गवर्नमेंट की विल होती है कि गवर्नमेंट किस तरीके से यहाँ पर किसको अपॉइंट करना चाहती है और कैसे काम होगा, है ना। तो इस तरीके से हम यहाँ पर देख सकते हैं। और इसीलिए आपने देखा होगा अरविंद केजरीवाल जी और जो आज के टाइम पीरियड पर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने दिल्ली के, अ, श्री अनिल बैजाल जी, उनके बीच में यहाँ पर क्या है कि लड़ाइयाँ होती रहती हैं छोटी-छोटी। ठीक है, The concept of union territory was not in the original version of the constitution but was added by the constitution seventh amendment act 1956। ठीक है, अब ये एक सुपर इंपॉर्टेंट पॉइंट है, है ना, मतलब कि यूनियन टेरिटरीज की जो बात थी ना वो क्या हुई थी कि वो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर नहीं थी, लेकिन हमारे संविधान में जो है वो यहाँ पर अमेंडमेंट किया गया और सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट जो था 1956 का, है ना, उसमें हमने क्या किया था कि यूनियन टेरिटरीज वाले जो प्रोविजन है वो हमने यहाँ पर ऐड किए थे। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ये एग्जामिनेशन में डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। अब उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि जो यूनियन टेरिटरीज की गवर्निंग होती है ना, वो भी यहाँ पर क्या करती है कि वो भी डिपेंड करती है किस चीज़ के ऊपर कि भाई उस पर्टिकुलर यूनियन टेरिटरी में जो विधानसभा है वो है या नहीं है, है ना, जो लेजिस्लेटिव असेंबली है या नहीं है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जैसे दिल्ली हो गया, है ना, पुडुचेरी हो गया और इन फ्यूचर जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में अभी इलेक्शन नहीं हुए लेकिन इलेक्शन होंगे तो वहां पर भी विधानसभा होगी। तो आठ में से तीन यूनियन टेरिटरी ऐसी हैं जहां पर विधानसभा है। The smaller ones are governed directly by the center. For example, Chandigarh, Daman and Diu and Dadar and Nagar Haveli are UTs with no elected assemblies. यहाँ पर कुछ भी नहीं है। On the other hand, Puducherry, Jammu Kashmir are the UTs with a legislative assembly and government along with the Lieutenant Governor New Delhi's uh, along with an Lieutenant Governor New Delhi is altogether different and its status lies between the UT and state. मतलब आप ये कह सकते हैं कि बाकी जगह पर क्या होता है कि जैसे पुडुचेरी जम्मू कश्मीर में यूटी है, है ना, दिल्ली में भी यूटी है, लेकिन आप ये कह सकते हैं कि दिल्ली स्टेटहुड भी मांगता रहता है, है ना, तो काफ़ी अलग अलग तरीके की चीज़ें हैं। लेकिन काफ़ी सारी जगह पर अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर क्या है कि आपको लेजिस्लेटिव असेंबली जो है वो देखने को मिलती है। अगर आर्टिकल थ्री हम देखेंगे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, तो वो यहाँ पर ये बोलता है कि the constitutional power to create new state and union territories in India is solely reserve to the parliament of India. मतलब याद रखिएगा आर्टिकल थ्री में ये बोला गया है कि भाई भारत में अगर कोई नया स्टेट बनाना है, है ना, या कोई नई यूनियन टेरिटरी बनानी है, तो इसका पूरा का पूरा जो अधिकार है वो किसके पास है, पार्लियामेंट के पास है। Parliament can do so by announcing new state union territories, separating territory from an existing state और merging two or more state union territories और पार्ट ऑफ देम। ठीक है, सिंपल सी बात यह है कि नए स्टेट डिक्लेयर कर सकती है, कहीं से ब्रेक कर सकती है, किसी को जोड़कर बना सकती है, हर तरीके की पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास है कि वो नए स्टेट्स वगैरह से जो है वो दूसरे स्टेट्स बना सकते हैं, पुराने को मर्ज कर सकते हैं, अलग अलग पार्ट को मर्ज करके पार्लियामेंट आर्टिकल तीन के तहत जो है नए स्टेट या यूनियन टेरिटरी जो है उसको बनाया जा सकता है। ठीक है, इस पॉइंट को ध्यान रखना है। अच्छा, कई बार ना ये क्वेश्चन आते हैं, मैंने देखे एग्जामिनेशन में, कि आपसे ना पूछेंगे कि यूनियन टेरिटरी के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं या एडमिनिस्ट्रेटर हैं वो कौन है। जैसे अंडमान एंड निकोबार में अगर आप देखेंगे तो ये यहाँ पर क्या है कि ये एडमिरल डी के जोशी हैं। ठीक है, एडमिरल डी के जोशी पहले नेवी के चीफ भी थे अंडमान एंड निकोबार। फिर chandigarh में देखेंगे तो बनवारी लाल पुरोहित जी, ये मैंने आपको बता ही दिया। दादर एंड नगर हवेली एंड दमन एंड दीव में श्री प्रफुल्ल पटेल, है ना, दिल्ली में श्री अनिल बैजाल, जम्मू कश्मीर में श्री मनोज सिन्हा, ये सेकंड है, पहले जीसी मुर्मू थे जो पहले नंबर के थे। लक्षद्वीप में प्रफुल्ल पटेल। तो अब आपको एक बात ये समझ में आ रहा है कि दादर एंड नगर हवेली और यहाँ पर क्या है लक्षद्वीप।
ठीक है, ये दोनों जगह पर कौन है भाई? ये दोनों जगह पर श्री प्रफुल्ल पटेल आपको देखने को मिल रहे हैं। अच्छा, एक बात ये ध्यान रखिएगा, आप मुझे ये बताइएगा कि लक्षद्वीप जो है वो अरेबियन सी में है या बे ऑफ बंगाल में है, ठीक है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। पुडुचेरी में देखेंगे तमिलिसाई सुंदरराजन है, ठीक है, इनके पास एडिशनल चार्ज है। और लद्दाख में आपको श्री आर के माथुर जी देखने को मिलेंगे। तो ये अलग अलग यूनियन टेरिटरी जो है उसके आपको लेफ्टिनेंट गवर्नर या फिर जो एडमिनिस्ट्रेटर हो वो देखने को मिलते हैं। तो ये क्वेश्चन जो है वो डायरेक्टली आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर क्या है कि ये मैंने सारे नाम आपको बताए, तो एक बार नोट कर लीजिएगा, है ना। जैसे यहाँ पर क्या है कि Andaman and Nicobar admiral D K Joshi, Ladakh Shri R K Mathur, तो ये पता कर लेना आप, ठीक है। मैंने आपको नाम बताई दिए हैं तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। तो ये थोड़ा सा आपको मैंने यूनियन टेरिटरी के बारे में जो है वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी है, I hope जो आपको अच्छी तरीके से यहाँ पर समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा टॉपिक था और इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि chandigarh का इतिहास हमने भी देख लिया थोड़ा सा, और chandigarh की डिमांड यहाँ पर क्यों हो रही है। तो आपको क्या लगता है, आपका क्या ओपिनियन है, मैं आपसे यहाँ पर जानना चाहता हूँ कि क्या chandigarh जो है उसको punjab को ट्रांसफ़र करना चाहिए, है ना। वो जो यूनियन टेरिटरी है उससे क्या होगा कि पूरा का पूरा कंट्रोल जो है वो punjab के पास चला जाएगा, फिर हरियाणा का यहाँ पर क्या होगा। तो इस पूरे के पूरे टॉपिक में मैं आपका ओपिनियन जानना चाहता हूँ कि भाई आप यहाँ पर इस टॉपिक के बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। तो अपने जो भी यहाँ पर व्यूज़ हैं आप कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा। बाकी यहाँ पर केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की जो क्लासेस होती हैं वो Magnet Brains पर हंड्रेड परसेंट फ्री होती है, ठीक है। आपके लिए कोई भी यहाँ पर चार्ज आपको देना नहीं है। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ अलग-अलग ग्रुप्स में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन वीडियोस के थ्रू जो भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के टॉपिक्स होते हैं उनको यहाँ पर प्रिपेयर कर सकें। अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, जय हिंद।